Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक पेटीएम यूज़र हैं, पेटीएम एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं और उसमें आप paytm wallet को भी चलाते हैं, चाहे आप किसी को पैसे भेजने के लिए अपने paytm wallet का यूज़ करते हैं या फिर अपना मोबाइल रिचार्ज करने के लिए आप अपने paytm wallet से उसे रिचार्ज करते हैं, या फिर आप किसी शॉप पे पेमेंट करते हैं वो भी आप अपने paytm wallet से करते हैं, या फिर आप अपना बिल वगैरह भरने के लिए, जैसे आपका बिजली का बिल, पानी का बिल भरने के लिए अगर आप paytm wallet का यूज़ करते हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने उस paytm wallet में पैसों को कैसे ऐड कर सकते हैं। किसी भी बैंक अकाउंट से जो आप आपने अपने पेटीएम में डाला हुआ है उससे आप अपने paytm wallet में पैसों को कैसे ऐड करेंगे, ये मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि मान लीजिए आपको किसी को जल्दबाजी में पैसे भेजने हैं, बहुत ज़रूरी है और अर्जेंटली आपको भेजने हैं, तो अगर आपके paytm wallet में पैसे होंगे तो आप एक सेकंड के अंदर वो पैसे दूसरे paytm wallet में भेज पाएंगे, मतलब किसी को भी ट्रांसफ़र कर पाएंगे बहुत ही ईजिली। अगर आपके paytm wallet में पैसे नहीं होंगे तो आपको पहले बैंक से, अपने बैंक अकाउंट से वो पैसे ऐड करने पड़ेंगे, या फिर आप बैंक अकाउंट से भी भेजेंगे तो उसमें ओटीपी आएगा या पिन डालनी पड़ेगी, तो वो काफ़ी लंबा प्रोसीजर हो जाता है और उसमें थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए या फिर किसी शॉप पे आपको पेमेंट करनी है और आप चाहते हैं कि मैं वहाँ पे अपनी पिन ना डालूँ, पासवर्ड ना डालूँ, तो अगर आपके paytm wallet में पैसे होंगे तो तुरंत ही आप उसकी पेमेंट कर पाएंगे। तो इसे इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तो फ्रेंड्स, छोटी सी वीडियो है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। पेटीएम एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इसका होम पेज आ जाएगा और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको paytm wallet का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके अंदर हमें पैसे ऐड करने हैं तो हम paytm wallet के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी मेरे पेटीएम में जीरो हैं, जीरो रुपीज़ हैं। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Paytm wallet zero, gift voucher zero zero, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है add money to Paytm wallet और यहाँ पे आप देख सकते हैं 100, 200, 300 आप जितने चाहें यहाँ पे पैसे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, 100 रुपये आपको ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे 100 रुपये लिखा मैंने और यहाँ पे मैं डन कर दिया, ठीक है। डन करने के बाद प्रोसीड टू ऐड 100 रुपीज़, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है, तो हम इसके ऊपर क्लिक कर लेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपके पेटीएम पेमेंट बैंक में है तो आप वहाँ से ऐड कर सकते हैं, या फिर आपने जो बैंक अकाउंट लिंक किया है आप वहाँ से पेमेंट ऐड कर सकते हैं इसके अंदर, या फिर आप कोई नया बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अगर नया बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड न्यू बैंक अकाउंट ये आप ऐड कर सकते हैं, या फिर आप ऑप्शन लेके कोई नया डेबिट कार्ड ऐड करना चाहें तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे नया डेबिट कार्ड के लिए आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा, अपनी कार्ड की डिटेल्स डाल के आपको सेव करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे नए किसी अगर नए कार्ड से ऐड करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू करना चाहते हैं वो नेट बैंकिंग के थ्रू भी आप कर सकते हैं। जैसे मैं अपने बैंक अकाउंट से करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। मैंने ये सिलेक्ट कर लिया और पे करना पड़ेगा। अब पे पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे मैं अपनी पिन डालूँगा, ठीक है। पिन डालने के बाद मेरे पैसे मेरे इस वैलेट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने पिन डाल दी है। उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो गए हंड्रेड रुपीज़, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे क्रॉस कर देता हूँ और आपको अब मैं वैलेट के अंदर ले जाके दिखा भी देता हूँ। paytm wallet पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं मेरे पेटीएम का जो बैलेंस है वो हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप भी अपने paytm wallet के अंदर जितने चाहें उतने रुपीज़ ऐड करके रख सकते हैं और किसी भी ट्रांजेक्शन के लिए आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने paytm wallet में पैसों को ऐड कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.